विदेशी बाजारों में गिरावट के चलते दिल्ली तेल तिलहन बाजार में, कल खाने के तेलों में गिरावट दर्च की गई सरसो तिलहन, सोयाबीन, मुफली, तेल, तिलहन और कच्चा पाम तेल सहीद पामोलीन में भी गिरावट देखने को मिली तरसल विदेशी बाजारों में गिरावट के चलते भारतिय बाजार भी गिरावट के साथ बंध हुए मिलेशिय एक्सचेंज में भी कल 4-5 फिसद की गिरावट देखने को मिली जबकि शिकागो एक्सचेंज में भी गिरावट दर्च की गई मिलेशिय के हाजिर कारोबार में खादय तेल का भाव 10 डॉलर तूट गया विदेशों में सोया बीन देगम तेल का भाव भी 300 रुपे कमिंचर कम हो गया लेकिन सरकार की कोटा पर्णाली की वज़े से देश में कम सप्लाई की स्थिति के कारण सोया बीन दीगम में उतनी गिरावट नहीं आए जितनी आनी चाहिए थी फिलाल इस तेल में मामुली गिरावट दर्च की गई वहीं गुजराद के कारोबालियों का कहना है कि सरकार के खादय तेलों के शुल्क मुक्तायाद के लिए कोटा पर्णाली विवस्था को खादय तेल कीम्तों में वृद्धी का कारण माना जा रहा है इस अविवस्था को समापत कर सभी के लिए आयात खोलने की मांग इंडस्ट्री के द्वारा की जा रही है सरकार के इस फैसले से न तो किसान न तेल उत्योग और ना ही उभोकताओं को कोई फायदा हो रहा है सरकार को इस मसले पर ध्यान देते हुए ततकाल कोई फैसला करना चाहिए ऐसा बाजार जानकर मान कर चल रहे है सरकार को बाजार में शोट सप्लाई की स्थिती पर भी काबू करना होगा क्योंकि आगे जाकर शादी ब्या के मोसम और सरदी की मांग बढ़ना तै है वहीं आपको बता दे कि बुद्वार को मंडियों में सोयबीन और मुफली की आवक बढ़ती हुई दिखाई दी है जिससे खादय तेल कीमतों में गिरावट को बल मिला वहीं तेल संग्टनों को भी सरकार के साथ बैठक के दुरान उन्हें जमीनी हकीकत के बारे में बताना चाहिए कि खादय तेलों के आयाद की कोटा विवस्ता के कारण ही शोर्ट सप्लाई की स्थिति पैदा हो चुकी है साथ ही खादय तेलों के दाम सस्ते होने की जगह बढ़ गए है वहीं माना ये जा रहा है कि खादय तेलों की घटबर और अनिश्चिता से बचने का एक ही रास्ता है कि किसानों को भरपूर प्रहसान देकर देश में खादय तेलों का उतपादन बढ़ाया जाए और इसके लिए सबसे महतो पूर्ण है कि किसानों को उनकी फसल के लिए लापकारी मुल्या सूनिश्चित किया जाए बिरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स टीवी